दोस्तों कर अभी तक आपने हमारी वीडियोस को देखा होगा आपको मालूम होगा कि आखोडी के बारा मेंसे ग्यारा मैच मैंने आपको इसी विसो कप के जिताए हुए है और यहाँ पर भी मैं वही कोसिस करने वाला हूँ यहाँ पर भी मेरे हिसाब से अगर ऑशेलिया वाल पहले बॉल कर रहे हैं वहाँ पर हमारे जीतने के चांस काफी अच्छे होंगे देखो एक चीज़ है और शेलिया के प्लेयर्स के बारे में सभी को मालूम है लेकिन आपको जिताएंगे कौन वो होंगे स्कॉट लेंड के प्लेयर अभी तक हम क्यों विसो कपे जीत रहे हैं हमें पूरी तरीके से जांकारी है पिछले मैच बी मैक मुलन जिसको कोई लेकर के नहीं चल रहा था इस प्लेयर ने ओमान के सामने अच्छा परफॉर्म करेगा और इसने हमें अपने दम पे जिताया था जिन लोगों ने पिछले मैच के हमारी वीडियो को देखा होगा उन किसी भी बालर के okर भरोशा मत करना किसी भी पहले आईशीशी ने अशेलिया को पहले एक वो दे दिया है कि अगर यह लोग जानबुस्के स्कॉर्ट्ले से हार रहे हैं तो इनके तीम के ओपर एक्सन लिया जाएगा यानि कि यह लोग जानबुस्के तो नहीं हारें गलैं तो अशेलिया की टीम ही जीतने वाली है और एक चीज़ जरूरी है वो क्या है ना कि स्कॉट लेट के प्लेयर यहां पर आपके ट्रॉम्प काद प्लेयर रहेंगे वो जिताएंगे कौन को से प्लेयर दो प्लेयर है मेरे पास एश्री लूसिया पर यह मैच होगा ना यानि कि यहांपे रन बनेंगे यहांपे हाई स्कॉरिंग गेम होते हैं रन असानी से यहांपे बनाए जाते हैं बालर्स यहांपे इतना गेम में नहीं रहते हैं यानि कि यहांपे रन बनेंगे वोंस जबेदी फोर के एवरेश स्कॉ जिसमें से मैच ज्यादा भरोसा इस वाले मैच भी मैकमूलन के ओपर नहीं करूँगा, क्यों? क्योंकि सामने आशेलिया की तीम और ये कैसा प्लेयर रहना, जो कि सिर्फ मारेगा या फिर आउद होगा, मारेगा या जाएगा, आएगा, मारेगा, जाएगा, आएगा, मारेग नहीं होगा, इसी वज़ास सबसे पहले मैं मैकमूलन को ले करके चलने का नहीं सोच रहा हूँ, नहीं सोच रहा हूँ, यहां से मैं आर बेरिंग्टन को लेने का नहीं सोच रहा हूँ, क्योंकि इसने आख़ोई के अपने 20 मैच के लेना, उसमें से 17 मैच बुरी तरीके से आए सामने मजबूत तीम है और यह स्कौद लेदिकी तीम को उसे खटानी कर रहा हो सकता है कि ऐसा कैप सही परफॉर्म कर जाए लेकिन वैसे भी कोई इसको ले करके नहीं चल रहा है अब वैसे भी यह फॉर्म में भी नहीं है तो ऐसे प्लेयर को पर रिस्क नहीं लेंगे त इसकी तीन चल और भी कर लेगा अब फिर यह बन्ले बाची में भी आकर 123 22 रन बना कर है अब प्लेयर काफी सही है कहीं अगर इसने तीस रन अश्रेलिया की और से मिचल इशार को नहीं खेलाया जा रहा है तो समझों कि अश्रेलिया के जो सुरू के बॉलर से वो इतने तगोड़े नहीं होंगे वहाँ पर बॉल करेगा जोस हैसल वुदां मार्कस इश्रोईनिस यानि कि सुरू के बल्ले बाचोंगे अगर ये संभल क खेले तो ये रन बना सकते हैं दोनों ओपनर्स हैं और इन्हें मालूम है कि इस पिछ पे रन बनने वाले हैं तो अगर ये लोग संभल के खेलेंगे जैसे कि इन लोगों ने इंगलेंद के सामने खेला था 90 रन के करीब बना चुके थे हैं ना बारी सो हुई फिर मैंश में फिर रन बनाए तो ये दोनों प्लेयर ने वहाँ पे गसब की बल्ले बाजी की थी वह सामने वह भी अच्छी टीम थी यहाँ भी रन बनने के चांस है तो ये दोनों में से कोई एक प्लेयर अच्छा परफर्म करेगा इसी वज़ाँ से मैं अभी जी मुनसे को ले करके चल है क्योंकि ये समझदार प्लेयर समझदार प्लेयर का मतलब यह है कि कोई अगर अच्छी बाल कर रहा है तो उसकी बालों पर छक्ये चौक्ये मारने की कोसिस नहीं करेगा जब कोई कमजोर बालर इसको मिलेगा जिसकी बाल इसको समझ भाई कि वहीं पर मारने जाता है लेकि सामने ये सो एमो जोंस वा भी मैक मुलन है ये बॉलर नहीं देखेंगे ये मारेंगे भाई मारोगे तो अश्रिया के बॉलर सापको मारेंगे इसी वज़ा से मैंने जी मुंसे को लिया है अभी मैं स्कॉट लेद की और से ये दोनों को ले करके चल रहा हूँ अगर अगर पहले बल्ले बाजी करेंगे तो मैक्सवल को लेंगे है ना अगर और अश्रिया वाले पहले बल्ले बाजी करेंगे ध्यांसा सुना ये ही ज़रूरी है और अश्रिया वाले अगर पहले बल्ले बाजी करेंगे वहाँ पर मैं मैक्सवल को लूँगा स्कॉद लेद वाले पह का कोई रोली नहीं रहेगा फिर वहाँ पे मैक्सवल का कोई रोली नहीं रहेगा शुरू के तीनी प्लेयर आपको मैच जिता करके ले जाएंगे अब इक लिए बॉलस में ऑश्रेलिया के चार के चारों बॉलस को ले करके चलना जरूरी है अब अगर यहां से नाधैन एलिस खेलेगा तो इसको लेंगे अगर यहां से मिचल इशार खेलेगा तो इशार को ले लेंगे यहां से बल्ले बाच्चों में यह तीनों बल्ले बाच्चों को ले करके चलेंगे यानि कि अभी इसमें हुआ क्या है हमने अशेलिया के 5 के 5 बॉलर्ष को ले लिया जिनका मिला करके 19 ओर के करीब बॉल होने के चांस रहेंगे अशेलिया के सुरो के 5 में से 4 बल्ले बाजिशों को भी ले लिया है यह दोनों ओपनर्स आएंगे अगर 20-25 रन बना दिया काम कर देगा ऐसा keeper भी खिलेगा तो इसी को ले लेंगे ये team मैंने mainly तब के लिए बनाई है जब Australia वाले जब पहले बॉल करेंगे अगर Australia वाले पहले बॉल कर रहे हैं क्योंकि आपर रन बनाना असान है तो जी मुंसे और एम लीस काप को वापर अच्छे रन बना करके दे सकते हैं अब इसमें कैप अवी सी आपको लें कौन अच्छे प्लेर रहेंगे क्योंकि ये team मैंने तब के लिए बनाई है जब Australia वाले पहले बॉल करेंगे यानि कि Australia के बॉलर्स को ही या पिर एक शाफ बॉलर्स को बना करके चल सकते हैं या फिर किसी एक्षाफ बॉलर्स को या वी सी बना करके चल सकते हैं जैसे की नाधन एलिस है ना तो ये team मैंने तब के लिए रहेगी जब Australia वाले पहले बॉल करेंगे क्योंकि स्कॉट लेंदिंगी टीम वो नहीं है कि 40 रन, 50 रन पर उलाउद हो साइगे ये टीम एक अच्छी टीम है, इनके पास बल्ले बाच काफी अच्छे है यानि कि अश्रलिया की ओर से जो बॉलर आखुरी की ओर से में बॉल करेगा नाधैन एलिस ये आपको अच्छी बॉल करके दे सकता है, क्योंकि आखुरी कोर्स में श्कॉट लेंदि की टीम भी वहाँ पर रन बनाने को जाएंगे, वहाँ पर कैच वगरा देंगे तो वी सी के लिए अपने दो अच्छे प्ले रहेंगे, पैद कमिस और नाधैन एलिस, ये दोनों आपको आखुरी की ओर से में बॉल करके देने वाले, अब इसमें आप मार्कस और श्राइनीस को कैप बना सकते हो, जब और श्रेलिया वाले जब पहले बल्ले बाजी कर रह अपनी कफ़ानी में, और इसी पिच पे आखुरी के चार मैच और फोदी धरी के एवरेस्टे रन बनाया ये, मिचल मार्स ने, यानि के ऐशी लूसिया के इसी पिच पे दोँजर इको के समय में, वेशनिस से सिरिज हुआ था, वहाँ पर मिचल मार्स ने खूब रन बनाए वहाँ पर जी मुंसे को ना ले करके गिलेन मैक्सवेल को ले लेंगे वहाँ पर प्रफिविन मैं कैप आव इसी में शॉइनिस को कैप बना सकता हूँ एधम जांपा को बना लूँगा और यहाँ से दोनों सो ओपनर सना त्रविस है तो देविद वार्नर यह चार प्लेयर फि की तीम फानल टीम जो भी होगी तौस होने के बाद आखोड के दस मिनत में स्क्रीन सौत जरी जरी सब्सक्राइब हो फुरी का लाल पतन है सब्सक्राइब सरूर कर लेना कोई चार्ज नहीं लग रहा है जल्दी से